राज़ानी के जोरावर सिंग गेट गंगापूर रोच पर एक शोरूम में अचानक से ही आग लग गई आग लगने से एलाके में अफरात अफरी का माहल बन गया और आग की सुखना के बाद मौके पर पहुंची दमकले काबू पाने का प्रयास कर रही है रासे संक्रे हुने और भीड की वज़े से दमकलो को शोरूम तक पहुंच पाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और आग के लप्टे इतनी तेज हैं कि आसपास के शोरूम को भी उसने अपनी चपेट में ले सकती है हरा की मौके पर प्रशासन सहे स्यागरों लोग आग पर काबू पाने का लगाता और प्रयास कर रहे हैं और फिलाल आपको बता दे कि आग लगने का कारण प्रथम दश्ट्रिता शौर्ट सर्केट बताया जा रहा है और इसी खबर पर और दिक जानकारी देने के लिए एवल समादाता यादविंदर शर्मा फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं हमार साथ यादविंदर बताये कि क्या प्रयास जारी है अभी और क्या वज़े रही इस आग की देखे लवीना मैं बतातू हूँ यह भी थोड़े पहले की ज़स्ट गटना है जब यहां पर जो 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 गेट इलाका पड़ता है शुबाश के पास के पूर इलाका पड़ता है यहां पर इस्टार लाउड नाम का यह शोरूम है जहां पर शौर्ट सरक्ट के चलते यहां पर आग लग गई थी और उसके बाद यहां पर जो बत्यों की पूरा बाजार है और आथ पास छोटी गलिया है तो ऐसे में काफी जो भगदरती और अफरात अफरीती वो मच गई थी इसके बाद यहां के जो व्यापारी थी उन्होंने पुलिस को सूचना दी और उसके बा पर यहां पर आग बजाने का प्रयाद के लिए कि जो दमगल कर भी जब आपको भगजा रहे थी तो यहां पर अपर शक्री गलिया थी और इसके अलावा यहां पर भीड बारती उसके चलते यहां पर आग बजाने में काफी समश्याओं का सामना करना पड़ा था लेकिन यहां पर सामने आ रहा है लाल यह पुरी चीज है सारी जो घटना करम है यह पुरे जांच के बाद पतल पायागा कि अफली जो मुख्या वज़े क्या रही है लेकि प्रादम यो चांच है उसमें सामने आए शौर्ट शर्क्रिटी आग के वज़े रही है दिल्कुर जी अल दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें एवन टीवी न्यूज साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन